सर नमस्कार, क्या नाम है आपका?
नमस्कार जी। Ramchander Jagrawal.
रामचंद्र जी, कहाँ से आए हो आप?
मैं प्रणा गाँव था जी, चक इक्यावन एफ लाल भाई, करणपुर तहसील में। वर्तमान में वार्ड नंबर पंद्रह Suratgarh में रह रहा हूँ जी।
सर क्या काम करते हैं आप?
मैं शिक्षा विभाग से रिटायर्ड कर्मचारी हूँ जी, वरिष्ठ लिपिक था जी।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से जुड़ने से पहले आप क्या भक्ति साधना करते थे?
मैं सन बारह साल की उम्र में लगा था जी, हनुमान जी की भक्ति करता था। एक ब्राह्मण का लड़का था, उसके साथ संगत हो गई। उसके बाद करते करते मंगलवार का व्रत करना, हर मंगलवार को व्रत किए बगैर, नायक बगैर चाय नहीं पीते थे, व्रत करते थे मंगलवार को। फिर और बड़े हो गए तो फिर सालासर जाना शुरू कर दिया। उसके बाद में 2010-11 के अंदर हमने एक सुंदरकांड समिति बनाई जी, एक ब्राह्मण जी से मिल गए थे हम, तो उन्होंने हमें माता जी की भक्ति में लगाए रखा, कोई लाभ नहीं हुआ। फिर हम उन्होंने एक सुंदरकांड का प्रोग्राम बनाया, वो चलते चलते पाँच छः साल वो चला जी। उसके बाद में कोई लाभ नहीं हुआ। बस वो रात को बारह बारह एक एक बज जाते थे, घर आते थे, लेट हो जाते थे, खाना खाए तो खाए, नहीं तो सो जाते थे।
सर जो ये आप पूजाएं कर रहे थे दुर्गा जी की, हनुमान जी की, तो सर इन पूजाओं को करने से आपको कोई लाभ भी मिला?
नहीं जी, कोई लाभ नहीं जी।
तो सर आपको संत रामपाल जी महाराज जी के बारे में कैसे पता चला?
हमारे पड़ोस में एक भगत जी है जी, दिनेश भगत जी, उन्होंने हमने आके समझाना शुरू किया तो हमारे कुछ कम पल्ले पड़ी। वैसे हमारे वो परिवार में भतीजा भी है, उसने भी कई बार कोशिश की, पर हम तो उस रंग में डूबे हुए थे ना। धीरे धीरे करते करते फिर ऐसे संत रामपाल जी महाराज की कृपा हुई कि हमने वो सत्संग देखनी शुरू कर दी। सत्संग देखते देखते हमें महीना डेढ़ महीना निकल गया जी। तो वो हमारे जैसे गुरुजी ने, संत रामपाल जी ने ऐसे उंगली रख रख के बताते थे शास्त्रों के अनुसार, तो वो हमारी समझ आने लगी। आने लगी तो फिर एक दिन भगत जी से कहा कि हमें भी चलो नाम दिला लो।
सर संत रामपाल जी महाराज जी ब्रह्मा विष्णु महेश को नासवान बताते हैं और आप हनुमान जी की पूजा करते थे, दुर्गा जी की पूजा करते थे, तो सर क्या जब आपने पहली बार ये सुना तो आपको गुस्सा नहीं आया?
थोड़ा सा अटपटा लगा जी। उसके बाद फिर जब वो ध्यान से इसको दिमाग में बिठाया, समझा, तो फिर वो बात।
तो सर ये जो संत रामपाल जी महाराज जी दावा करते हैं, क्या इसका कोई प्रमाण भी देते हैं साथ में?
हाँ, प्रमाण है, भागवत के अनुसार बताते हैं वो।
शास्त्रों के अंदर प्रमाण है उस चीज़ का?
हाँ जी, वेदों के अंदर प्रमाण दिखाया।
सर संत रामपाल जी महाराज जी से नाम दीक्षा कब ली आपने?
हमने 25 मार्च 2018 को।
2018 में ली।
हाँ जी।
संत रामपाल जी तो जेल में हैं।
जेल में हुआ तो क्या हुआ जी, हमारे लिए तो परमात्मा संत रामपाल जी महाराज हमारे चौबीस घंटे साथ में रहते हैं जी।
सर आप एक ऐसे गुरु को परमात्मा मान रहे हो जिनके ऊपर देशद्रोह जैसी धाराएं हैं, वो जेल के अंदर है, तो सर इसके पीछे क्या कारण है? क्या आपको उनसे नाम दीक्षा लेने के बाद कोई विशेष लाभ भी मिला है?
लाभ तो ये बीमारी चक्कर आने के लिए बंद हो गई जी।
क्या बीमारी थी आपको?
चक्कर आते थे, बीपी बनती थी, कब्जी रहती थी, दवाइयों से कोई इलाज नहीं हुआ दुनिया भर।
आपने उसका ट्रीटमेंट करवाया अच्छे से?
हाँ जी।
कोई आराम नहीं मिला?
हाँ जी। आखिर डॉक्टर ने कह दिया इसका तो जी वो बीपी का उसको कोई ऑपरेशन होगा, पेट का कोई ऐसा होगा। हमने कहा जी ऑपरेशन तो नहीं करेंगे। हमने परमात्मा से संत रामपाल जी आके अरदास लगाई तो उससे कृपा होगी। एक दिन जी क्या हुआ जी, सुबह चार बजे का समय था जी, तो परमात्मा के संत रामपाल जी के भेष में एक जैसे डॉक्टर आए और उन्होंने कहा जी इनके इंजेक्शन लगाओ। तो उन्होंने जी इतनी लंबी लंबी सुई एक इधर लगा दी, एक इधर लगा दी। तो हमने कहा बीमारी से तो आगे पीछे नहीं छूट रहा और ये इतनी बड़ी बड़ी सुई और लगा रहे हैं। और जब आँख खुली तो फिर पता लगा कि ये तो परमात्मा खुद थे संत रामपाल जी महाराज, और वो इलाज कर गए।
सर आपके कहने का मतलब है कि संत रामपाल जी महाराज जी आपके घर में आए, आपको इंजेक्शन लगाया, लेकिन वो जेल में हैं।
हाँ जी। हाँ, वो जेल में तो हम भक्तों के तो साथ रहते हैं जी, हमेशा सच्चे मन से भक्ति करते हैं, साथ रहते
सर आप भगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं?
हैं। भगत समाज को हम तो यही संदेश देंगे जी, ये जो दूसरे गुरु हैं बिना ज्ञान शास्त्र के अनुसार जो भक्ति बता रहे हैं, जैसे हमने भी की, पर उसमें कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए हम हम तो एक ही निवेदन करेंगे सभी भाइयों से, समाज से, देशवासियों से, ताकि अपनी सच्ची भक्ति ग्रहण करने के लिए संत रामपाल जी महाराज की शरण में आकर के और भक्ति प्राप्त करें और ज्ञान करें और भक्ति करें।
बहुत बहुत धन्यवाद।